नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे तेज नियूज 6 जुलाई से शुरू हो रहे सावन में इस बार भले ही कई अनोखे सन्योग बन रहे हों लेकिन करोनाम हमारी के चलते भक्तों को भोले नाथ के दर्शन करने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ेगी भक्तों को शिवलिंग पर जल अरपन करने का मौका नहीं मिलेगा दूर से ही दर्शन करना पड़ेगा मंदिद में मास्क पहने बिना किसी भी भक्त को मुख्य द्वार के फीतर प्रविश करने नहीं दिया जाएगा जिन भक्तों के शरीर का तापमान सामान्य होगा उन्हें सैनेटाइजर मस्टीन से गुजरने के बाद ही प्रविश मिलेगा सावन में इस बाद सोमवार का अनोखा सन्जोग बन रहा है इस साल सावन माह के शुड़ूवाद शिवजी के खास देन माने जाने वाले सोमवार से ही हो रही है सावन का समापन भी सोमवार को होगा इसके अलावा सालोबाद हर्याली अमावश्या भी सोमवार को ही पढ़ रही है सावन महीने में इस बार एक तिथी का छह हो रहा है इसके चलते सावन 30 के बजाए 39 दिनों का होगा सावन महीने में कुल पांच सुमवार पढ़ेंगे सावन के हर सुमवार को भक्त शिव मंदिर में भीर लगाते हैं इस बार जलाविशेव के अनुवती नहीं मिलने से भक्तों की शंख्या में काफी कमी रहेगी प्रतेक सुमवार को अलग-अलग रूपों में शिवलिंग का म सुमवार और संतुलसी दास जैनती 27 जुलाई को पढ़ेगी और आखिरी और पांच वार सुमवार और रच्छा बंधन 3 अगस्त को मनाया जाएगा धन्यवाद आधर सत्कार की परंपरा हम हमेशा दिल से निभाते हैं आपकी हर छोटे बड़ी खुश्यों में हम चार चांद लगाते हैं प्यार भरी भेट और उपहारों के रूप में तोहारों की रोनक बढ़ाते हैं आपके सभी अन्मोल रिष्टों को हम प्यार से सजाते हैं स्वन अलंकार की कला समेटे हम है शिवा ज्वेलर्स घास बाजार मउव।